हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Foods by Usha में। आज हम बनाने जा रहे हैं Kanda poha, जो बहुत ही हेल्दी नाश्ता है और इसे आप फटाफट घर पे आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें। तो चलिए हम इसे बनाने की तैयारी कर लेते हैं। पोहा बनाने के लिए हमें चाहिए होगा पोहा। ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। एक प्याज लिया है, बारीक कटे हुए आलू, मटर, मूंगफली दाना, हरा धनिया, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक और तड़के के लिए राई और आधा नींबू। अब कढ़ाई में हम एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमें गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है और इसमें हमें मूंगफली दाने को अच्छे से फ्राई कर लेना है। इसे हमें चलाते रहना है। आप इसे बिना तेल के भी भून सकते हैं। तो हमारे मूंगफली दाने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब एक बर्तन में हम इसे निकाल लेंगे और गैस की फ्लेम को एकदम लो कर देंगे। एक चम्मच हमें इसमें और तेल डालना है। जब तक तेल गर्म हो रहा है, हम पोहे को धो लेते हैं। इसे हमें दो से तीन बार अच्छे से धो लेना है। धोने के बाद हम इसका पानी निकाल देंगे और इसे रख देंगे। तेल अब अच्छे से गर्म हो गया है, हम इसमें राई का तड़का दे देंगे। राई जब हमारा अच्छे से फ्राई हो जाएगा, तब हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को यहाँ पर हमने लंबे आकार में काट लिया है, पतला पतला। हरी मिर्च भी डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से पका लेना है। हमें इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, हमें इसे नर्म होने तक अच्छे से पकाना है। अब हम इसमें हरी मटर डाल देंगे और पाँच से सात सेकंड हमें इसे अच्छे से भून लेना है। मटर भी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें आलू डाल देंगे। यहाँ पर हमने एक आलू लिया है जिसे बारीक काट लिया है। इसे हमें थोड़ी देर अच्छे से भून लेना है। नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
आलू भी अब हमारे थोड़े पक चुके हैं। अब हम इसमें फ्राई किए हुए मूंगफली दाने डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमने आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर लिया है। इससे जो हमारा पोहे का टेस्ट है वो और भी अच्छा आएगा। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें पोहे को डाल देंगे। यहाँ पर हमने मोटे वाला पोहे का यूज़ किया है, पतले वाले नहीं लिए हैं। इसे अब हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे तीन से चार मिनट हमें अच्छे से पकाना है। अब हम इसमें आधा नींबू का रस डाल देंगे। बारीक कटी हुई हरी धनिया भी डाल देंगे और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हरे धनिए से हमारे पोहे का टेस्ट और भी अच्छा लगेगा। तो तैयार है हमारा पोहा बनके। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। चलिए अब हम एक बर्तन में इसे सर्व कर लेते हैं। इस गर्मा गर्म पोहे को आप चाय के साथ लीजिए, या खाने में आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो तैयार है हमारा पोहा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.